कारे कानी विस्तारीत बैठक और ब्लाक अध्यक्षों की महत्पूर्ण बैठक आई जित्ती गईगी जिसमें हमारी अखिल बार्दी कांग्रेस कमिटी के महासे जिए 36 लड़ के प्रभारी हम सबके मारदर्शक हम सबको मारदर्शन दिये मीडिया से भी पूरी जानकारी आज पूरा दिन से कॉंग्रेस पार्टी के बदाधिकारियों से मिल रहें सुभा हमारे जिला ग्यक्षते और प्रदेश के अरे परिश हमारे कारे कालिवी के सब्सक्राइब उसमें प्रदेश अध्यक्ष हमारे कुख्यमंत्री दिल और अन्य उनके मंजी मंदल के से दस्षिक और प्रायक गंड नायर इसमें मौजूद है पार्टी के बारे में चर्चा हुई आगे आने वाले समय में पार्टी के कारिक्रमों के बारे में चर्चा हुई आप जानते ही हैं कि राहुल गांधी जिकीर भारत जोड़ो यात्रा चल रही है खन्या कुमारी से शुरू होकर कश्मीर तक पहुंचेंगे और अब आप समझ लीजिए कि आखरी चरण है पीछ में थोड़ा सा ब्रेक है और उसके बाद आखरी चरण में हर्याना, यूपी, दिल्ली और फिर उसके बाद पंजाब और कश्मीर वहां तक पहुंचेंगे बहुत लंबा रास्ता ते किया है ना केवल किलो मीटर में लेकिन लोगों में जो हमारे देश की आप समझ लिजे कि सुन्दरता भी है, हमारे देश की एकता भी है, जिसे हम यूनिटी एन डाइवरसिटी कहते हैं लाखों लोगों से राहुल गांदी जी मिलते चले गए, लोग उनसे प्यार के साथ जुड़ते गए और जो आज एक दूशित कर रही है, उसके खिलाब देश में एक प्यार का और सौहार को बातावरन पैदा करने के लिए, फिर से जोड़ने के लिए राहुल गांदी जी निकले हैं, ये मकसद लेकि करोड़ों लोग उनके साथ जुड़े हैं, अब इस संदेश को हमने जन जन तक लेकर जाना है, हमारे इस प्रुदेश में 36 कड में अगला चरन जो है भारत जोड़ो का हाथ से हाथ जोड़ो, उसको हम कैसे जन जन तक लेकर जाएं, उसके बारे में 19 तारिख को बन चुके हैं, और 26 तारिख से, 26 जनवरी से अगले एक दो महिना में हम हर बूट तक पहुंचें, हर घर तक पहुंचें, उसकी पूरी रूप बेखा बना ली गई, इसके अलावा, इसके अलावा कॉंग्रस का अजिवेशन होने जा रहा है, क्योंकि अभी हमारी पार्टी के चुनाव हुए हैं, और पार्टियों में तो आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हमारी पार्टी में लोक्तांसिक पार्टी है, चुनाव होते हैं, हमारे नए अध्यक्ष बने हैं, श्री मलिका अर्जुन जी खार्गे, और कॉंग्रस पार्टी का अपनी होने जा रहा है, और यहां के लोगों में बहुत उत्सा है, इस महादिवेशन के लिए, इसके अलावा, बहुत से मुद्दे हैं, यहां पर हमारी सरकार है, तो इस पार्टी की सरकार, और इतने पिछले चार साल में, मुझे नहीं लगता, कि आप तुरे देश में देख ली चलके और राचे भी सीख ले रहे हैं, चल्पिस गड़ से, यहां के लोगों के बीच में, यहां की लोगों की जमीन के लोगों की प्रतिवा को जागर करना, यहां की संस्क्रिपी को, उस पर गर्ब करना, हर तरह से यहां के लोगों को एक नया गौरफ को दांच किया है, हम कुछी है अनेकों स्कीम है जिनें लागू किया गया है वो भी जन जन तक पहुंची है और उसे अब कारिक्रम है एक बहुत हैं मुद्दा है आरक्षन का जिसके बारे में कुछ भ्रांतियां पैदा की गई एक समय था जब इसको लागू करने की बहुत बत्ता है दिया गया था कि अगर राजे सदकार इसे लागू करती है तो उसे जो फिल्दी ही अंतिम रूप दे दिया जाएगा लोग की बात यह है कि मानिया राजे पाल ने अभी तक उसको स्विक्रिटी नहीं दी है उसको पेचिदा बना दिया गया कि ऐसा होता नहीं ऐसे कारे में अगर तरहीं और से इस तारें कीची जा रगी धिराजने की दूट से तो यह चत्रिसकर्ड के लोगों के लिए बहुत ही बुद्भा की फूंगा रहता है यह वहीं लोग हैं जो एक समय में कहते थे कि कौप्रिटिस प्रेडरलिसम होना चाहिए राज्यों के अधिकारों का आज की दिन जिस तरह से हनन हो रहा है चत्रिसकर्ड से जा लगों है लेकिन यहां पर कॉंग्रिस पार्टी और हमारी सरकार हमारे अध्यक्ष पैटे हैं अरकाम जी हमारे मुक्य मंत्री पेश बगेर जी और उनके सभी साथ परिशनेता हैं मंत् जाहे सिंग्देव जी हो जाहे साओ जी हो हमारे डॉक्टर शिव भी बैटे और अनेकों हमारे नेता हैं पुराने हैं दूबे जी हैं बहुत से नेता हैं तो सबने कार्य किया है और आगे मिलकर हमारे नेत्रतु सोनिया जी राहुल भी खरगे जी के नेत्रतु में यहां प मेर्दान में उत्रेंगे और पूरे विश्वास के साथ कैसे तूर कि जिस तरह के कारी हुए है और हमारी कॉंग्रेस पार्टी की रहमस कूरती है हम अगला चुनाव चीतेंगे और फिर से यहाँ पर हमारी सरकार अचा यह बैक है कोई आपकी कातर शिकायत ना मंत्री सुन रह आने वाले दिनों में चुनाओ है कैसे सब मों साथ ने चजली गया ऐसी बात नहीं है और इतनी शिकायत कॉंग्रेस पार्टी है जहां पर हमारे लोग कॉंग्रेस के कॉंग्रेस चेर्न अपनी बात खुल कर कह सकते हैं हम किसी के जबाण बिंद नहीं करते हुएं। तरीका आगे भी जारी रहेगा क्या विल्कुल तीन तारिक को जब हमारा भी होगा पिधान सभा का तीन तारिक को एक बड़ी राली हम करेंगे और आरक्षन का जो मुद्धा है उसको हम लोगों के दर्बार में लोगों के वीच में रखेंगे तासीर कितना समझ पाई है अलग यह पहली बैठटी यह प्रोहरी को यह ब्यूटी है और जानेंगे और लोगों के बीच में किस तरह की रणवीती रही तो कि अने वाले और नए प्रेस्टेंटे उसमें पर उनको भी मौता देंगें और तरह की बात होगी है समय पर प्रिदेश की जब कार्यकारणी होगी सब लोग में फैसला करें यहां पर राज किया और जैसे लोगों के मन से वह उत्रे अपने देखा भष्टा चार पहला हुआ था हर तरह से यहां के लोगों को चला गया था लेकिन लोगों ने विश्वास कॉंग्रेस पार्टी में किया जब कि कोई मानता नहीं था कि कॉंग्रेस पार्टी यहां पर इसका दर जीत सकती है ये लोगों की बात अभी आपने हिमाचल में भी देखा, जो ये अंदर से बात पुछी है जो लोग दिखा देते हैं, आज के दिन हमें पूरा पूरा विश्वास है कि जिस तरह से हमारा कारी हो रहा है और हमारा नेट्रिट लोगों को जूर रहा है, जाहे केंद्रियन नेट हो जाहे राजे का नेट्रिट को यहां पर फिर से कॉंग्रिस पार्टी से सटोला था, मैड़म लेसे बाता है, यहां पर सब को लगता है, अब जैसा हमारे अद्यक जी कहते हैं, पांच खाई होते हैं, सब को बराबर हो नहीं, यह कोई ऐसी पास नहीं है, हमें एक ही, परिवार का हिस्सा है, हो सकता है, मुझे कुछ बात लगे यारू, गुछ लगे लिकिन है तो एक परिवार, अब जिप समय आता है, सब में जो रिगर को पैसले करते हैं, कारे करते हैं, पूर प्रहारी नहीं हो तब को इसका तो तो क्या उश्वर अप धियां देंगे? पुर्वर्वारी ने बहुत काम किया, यहां पर पुनियाजी में सालों बहुत काम किया, मेरी उनसे बादचीत कुई भी है, और कुर्टी रहे है। मेरे दोस्ट छोटे छोटे सवाल एक तो आपने काहा कि